सो गुड मॉर्निंग गाइस और आपके crack exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में एक October के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 30 सितंबर को। तो हर साल 30 सितंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे के रूप में मनाया जाता है और इसकी थीम भी रही है। थीम क्या है? Finding the words for a world in crisis, संकट में दुनिया के लिए शब्दों की तलाश करना। अच्छा, यहाँ पे एक और डे मैं आपको बताऊंगा, 29 सितंबर को हमने पहली बार अंतरराष्ट्रीय खाद्य हानि और अपशिष्ट न्यूनीकरण दिवस के रूप में मनाया है। इंग्लिश में बोलेंगे तो international day for food loss and waste reduction, और इसकी भी थीम रही थी stop food loss and waste for the people for the planet. तो ये डे हमने पहली बार मनाया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, ये भी आप ध्यान रखना। तो सितंबर का ये आपका आखिरी डे वाला क्वेश्चन था। अब हम October के मंथ में मूव कर चुके हैं। तो सितंबर में जितने भी इंपॉर्टेंट डेज आए, मैक्सिमम टाइम मैंने आपको रिवाइज करवाया है, ये आपको याद हो जाने चाहिए। चलिए आखिरी बार फिर मैं आप लोगों के लिए सारे इंपॉर्टेंट डेज रिवाइज करवा देता हूं, अगर आपको याद है तो मेरे साथ साथ बोलते हुए चलना, और आपके लिए मैं सारे इंपॉर्टेंट डेज आपको स्क्रीन पे शो भी करूंगा। 5 सितंबर को हमने अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया। 5 सितंबर को ही नेशनल टीचर डे मनाया था। 7 सितंबर को पहली बार international day of clean air for blue skies के रूप में मनाया। 8 सितंबर को इंटरनेशनल लिटरेसी डे मनाया। 10 सितंबर को वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे के रूप में मनाया। 12 सितंबर को विश्व प्राथमिक उपचार दिवस मनाया। 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया। 15 सितंबर को इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे मनाया। 16 सितंबर को वर्ल्ड ओजोन डे मनाया। 17 सितंबर को वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे मनाया। 18 सितंबर को वर्ल्ड बैम्बू डे मनाया और इंटरनेशनल इक्वल पे डे मनाया और 18 सितंबर को ही वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे मनाया। फिर 19 सितंबर को इंटरनेशनल रेड पांडा डे मनाया और 19 सितंबर को ही अंतरराष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस मनाया। फिर 21 सितंबर को वर्ल्ड अल्जाइमर डे मनाया था और 21 सितंबर को ही वर्ल्ड पीस डे मनाया था। फिर 22 सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे मनाया और वर्ल्ड रोज डे मनाया था। 23 सितंबर को international day of sign languages के रूप में मनाया। 24 सितंबर वर्ल्ड मैरीटाइम डे, विश्व समुद्री दिवस। फिर 25 सितंबर को वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे मनाया और 25 सितंबर को ही भारत में अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया। फिर 26 सितंबर को वर्ल्ड एनवायरमेंट हेल्थ डे के रूप में मनाया। फिर 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया था। अब फिर 28 सितंबर को वर्ल्ड रेबीज डे मनाया और 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया था। और अभी 29 सितंबर को एक और डे मैंने आपको बताया था, ये international day for food loss and waste reduction, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं फिर है हाल ही में किसे यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया? तो आंसर होगा सोनू सूद को। तो अभी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने सोनू सूद को स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया है। उन्हें निस्वार्थ भाव से मदद करने और लाखों प्रवासियों को उनके घर भेजने और उसी तरह से विदेशों में फंसे छात्रों को उनके घर वापस भेजने के लिए उन्हें ये पुरस्कार मिला है। तो ये आप याद रखना। बाकी इकबाल सिंह चहल कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, कोविड क्रूसेडर अवार्ड 2020 पाने वाले ये पहले भारतीय बने। उषा मंगेशकर महाराष्ट्र सरकार ने वर्ष 2020-21 के लिए लता मंगेशकर पुरस्कार से इनको सम्मानित किया। अमिताभ बच्चन, अभी आरबीआई ने ग्राहक जागरूकता अभियान के लिए इनको चुना था। कल ही पढ़ा है हम लोगों ने ये प्रश्न, तो, तो ये याद रखना। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वाईएसआर जल कला स्कीम को शुरू किया है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो वैसे तो आप वाईएसआर से ही समझ गए होंगे इसका आंसर आंध्र प्रदेश होगा। अब ये है क्या, इसके बारे में जान लेते हैं। तो अभी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं जगन मोहन रेड्डी जी, उन्होंने इस वाईएसआर जल कला योजना को शुरू किया है। तो इस योजना में जरूरतमंद किसानों के लिए मुफ्त में बोरवेल ड्रिल की व्यवस्था की जाएगी। इसके अलावा छोटे किसानों को बोरवेल के साथ-साथ मोटर भी फ्री में दी जाएगी। तो बेसिकली किसानों को बोरवेल के माध्यम से उनकी खेती को सिंचाई जल उपलब्ध कराने के उद्देश्य से ये वाईएसआर जल कला योजना को शुरू किया गया है। अब बात आंध्र प्रदेश की है तो ये रहा मैप में आंध्र प्रदेश। अच्छा, आंध्र प्रदेश की तीनों राजधानियों के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल अमरावती बनी है, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल विशाखापत्तनम है और जुडिशियल कैपिटल है कुरनूल। अभी आपको याद होगा आंध्र प्रदेश ने वाईएसआर आसरा योजना भी शुरू किया था, वाईएसआर संपूर्ण न्यूट्रिशन योजना भी शुरू की थी, वाईएसआर चेयुथा योजना भी शुरू की है, वाईएसआर कापू नेस्तम योजना भी शुरू की थी। और नेस्तम से आपको याद आना चाहिए नेस्तम नेस्ता योजना, ये भी आंध्र प्रदेश की है। अच्छा, इनके मुख्यमंत्री का नाम क्या है? जगन मोहन रेड्डी। तो इनके नाम से मैं आपको तीन योजनाएं याद कराता हूं, जगन्ना विद्या दिवेना योजना, जगन्ना वस्ती दिवेना योजना और जगन्नाण चेदुडु योजना। तो ये आपको याद हो जाएगी।
उसके अलावा अभी आंध्र प्रदेश ने मोबाइल हैंड वॉश सुविधा भी शुरू की थी। एक नवरत्नालु पेदलंदरिकी इलू योजना भी शुरू की थी। अम्मावोडी योजना भी यहाँ की है और रायतू भरोसा योजना भी आंध्र प्रदेश की है। एक रायतू बंधु योजना भी होती है, लेकिन वो तेलंगाना की है, तो ये भी आप याद रखना। उसके अलावा व्यापार सुधार कार्य योजना 2019 रैंकिंग में टॉप पर रहा था आपका आंध्र प्रदेश। अभी आंध्र प्रदेश ने बच्चों और महिलाओं को साइबर अपराधों से बचाने के लिए ई रक्षाबंधन कार्यक्रम को शुरू किया था और गुमशुदा बच्चों का पता लगाने के लिए ऑपरेशन मुस्कान शुरू किया था। उसके अलावा आंध्र प्रदेश ने ई क्रॉप नामक पहल के द्वारा फसलों का ऑनलाइन पंजीकरण भी शुरू किया। उसके अलावा अभी भारत का पहला ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया आंध्र प्रदेश ने। कोविड फार्मा नाम से मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था। भारत का पहला एक्वा मेगा फूड पार्क भी आपको आंध्र प्रदेश में मिलेगा और भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य भी आपका आंध्र प्रदेश ही है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने आपको रिवाइज कराए हैं आंध्र प्रदेश से, ये आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में मिंत्रा ने अपने ब्यूटी सेगमेंट के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो आंसर होगा दिशा पाटनी को। तो fashion e commerce platform Myntra ने अभी बॉलीवुड एक्ट्रेस दिशा पाटनी को अपनी सुंदरता और व्यक्तिगत देखभाल यानी कि beauty and personal care segment के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अच्छा, मिंत्रा से आपको याद आता होगा, अभी कुछ दिनों पहले ही मिंत्रा ने कियारा आडवाणी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, तो वो भी आप याद रखना। बाकी मानुषी छिल्लर 2017 की मिस वर्ल्ड है ये और अदिदास की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी ये। विराट कोहली अभी ग्रेट लर्निंग के ब्रांड एम्बेसडर बने थे और करीना कपूर ये प्यूमा की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में नेशनल आईडी में फेशियल वेरिफिकेशन का इस्तेमाल करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा सिंगापुर। तो अभी सिंगापुर अपने नेशनल आईडी में फेशियल वेरिफिकेशन का इस्तेमाल करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। तो बायोमेट्रिक जांच से देश के लोगों को प्राथमिक और सरकारी दोनों तरह की सुरक्षित सुविधा मिलेगी और इससे न केवल व्यक्ति की पहचान होगी बल्कि इस बात का भी पता चलेगा कि वह व्यक्ति वास्तव में मौजूद है या नहीं है। अब बात सिंगापुर की है तो ये रहा मैप में सिंगापुर, कैपिटल सिंगापुर सिटी है, करेंसी है सिंगापुर डॉलर और प्रेसिडेंट है हलीमा याकब। आपको APEC Asia Pacific Economic Cooperation का हेडक्वार्टर भी यहीं पर मिलेगा सिंगापुर में। और अभी आपको याद होगा वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2020 जो आया था उसमें टॉप करा था, यानी कि टॉप पे रहा था सिंगापुर। भारत तो उसमें 43 नंबर पे था, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2020 में टॉप पे कौन रहे? तो आंसर होगा मुकेश अंबानी। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक मुकेश अंबानी लगातार नवी बार इस लिस्ट में टॉप पे रहे हैं। उनकी टोटल संपत्ति बताई गई है six lakh fifty eight thousand four hundred crore. Second number पे हिंदुजा ग्रुप के हिंदुजा ब्रदर है, कितनी संपत्ति उनकी? One lakh forty three thousand seven hundred crore.
और तीसरे पे है एचसीएल टेक्नोलॉजी के Shiv Nadar one lakh forty one thousand seven hundred crore संपत्ति के साथ तीसरे स्थान पे है इस लिस्ट में। बढ़ते हैं आगे। फिर हाल ही में उड़ीसा सरकार ने पर्यटकों को लुभाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा उड़ीसा बाय रोड। तो कोविड 19 महामारी के बीच में उड़ीसा पर्यटकों को लुभाने और वापस बुलाने के लिए ये उड़ीसा बाय रोड अभियान को शुरू किया है, जिसके जरिए पर्यटक राज्य के पर्यटक सर्किट को गुणवत्ता वाले सड़कों के नेटवर्क के माध्यम से देख सकते हैं, क्योंकि अभी लोगों के ट्रेन या हवाई जहाज करने की संभावना कम है। अब बात उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा। कैपिटल है भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और गवर्नर है गणेशी लाल। और यहाँ के चीफ जस्टिस बने थे कौन नए? मोहम्मद रफीक। इसके अलावा भी कल ही हम लोगों ने पढ़ा है, उड़ीसा ने स्लम अपग्रेडेशन प्रोग्राम को शुरू किया था। उसके अलावा उड़ीसा ने गरिमा योजना भी शुरू की थी। उसके अलावा अमृत योजना रैंकिंग में टॉप पर रहा था उड़ीसा। और उड़ीसा सरकार ने किन्नरों यानी कि ट्रांसजेंडर्स को मधु बाबू पेंशन योजना में शामिल कर लिया है। और सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का उपयोग करने वाला ये पहला राज्य बना है। और उड़ीसा सरकार ने ही हरित आवरण बढ़ाने के लिए सबूजा उड़ीसा पहल को शुरू किया। उसके अलावा जनजातीय हॉस्टल्स के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला राज्य बना। और बंदे उत्कल जननी को स्टेट सॉन्ग का दर्जा मिला था अभी, जिसको लिखा किसने है? के लक्ष्मीकांता महापात्रा ने। अभी उड़ीसा ने विशेष आजीविका हस्तक्षेप योजना को शुरू किया, किसानों को कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की अनुमति दी। अच्छा, कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं जो आपके एग्जाम में आ चुके हैं। ब्लैक पगोडा टेम्पल, ये पूछा गया था एग्जाम में, किसको कहते हैं? कोणार्क सन टेम्पल को कहते हैं। लॉन्गेस्ट डैम ऑफ इंडिया कौन सा है और कहां पर है? हीराकुड डैम है और ये उड़ीसा में है। किस नदी पे है? नदी पर है, ये भी याद रखो। बाराबत्ती स्टेडियम कहाँ पे है? ये पूछा गया था एग्जाम में, कटक उड़ीसा में है। और ये जो आप देख रहे हो ये भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील है, इसको कहते हैं चिल्का लेक। बाकी आपको यहाँ पे सतकोशिया टाइगर रिजर्व मिलेगा, एक भीतरकनिका नेशनल पार्क आपको मिलेगा, एक सिमलीपाल नेशनल पार्क भी आपको यहीं पर मिलेगा, तो ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में F T I I governing council के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा शेखर कपूर को। तो अभी सूचना व प्रसारण मंत्रालय ने फिल्म निर्माता शेखर कपूर को एफ टी आई आई मतलब film and television institute of India society के नए अध्यक्ष और F T I I governing council के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया है। ये बीपी सिंह का स्थान लेंगे। कौन? शेखर कपूर। बाकी पीडी वाघेला, कल ही हम लोगों ने पढ़ा इनके बारे में, ट्राई यानी कि telecommunication regulatory authority of India के नए अध्यक्ष बने। एस एस देशवाल, वैसे तो ये आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल हैं, लेकिन अभी इनको एडिशनल चार्जेस सौंपा गया नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का। और सुरेश चंद्र शर्मा राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष बने थे ये।
बाकी एफटीआईआई के बारे में बता दूं आपको, film and television institute of India इसकी फुल फॉर्म हो गई और इसकी स्थापना भारत सरकार ने 1960 में की थी पुणे में। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में नाबार्ड किस राज्य में स्वच्छता साक्षरता अभियान शुरू करेगा? तो आंसर होगा कर्नाटक में। तो नाबार्ड कर्नाटक में एक लाख ग्रामीण आबादी को कवर करने वाले 2000 गांवों में वाटर सैनिटेशन एंड हाइजीन पर साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए एक स्वच्छता साक्षरता अभियान शुरू करेगा। और इस अभियान का उद्देश्य है अच्छी स्वच्छता और स्वच्छता प्रथाओं को अपनाने के लिए महत्वपूर्ण व्यवहार परिवर्तनों को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित करना। अच्छा, कर्नाटक के बारे में तो अभी एक आध दिन पहले ही मैं आपको बता चुका हूं। नाबार्ड के बारे में अभी हम बात कर लेते हैं। नाबार्ड की फुल फॉर्म आप याद रखना, ये कई एग्जाम में पूछी जा चुकी है, National Bank for Agriculture and Rural Development. और वर्तमान में इसके नए अध्यक्ष बन चुके हैं कौन? गोविंद राजुलू चिंटला। पहले कौन थे? हर्ष कुमार भनवाला थे। अच्छा, मेरा एक प्रश्न आप लोगों के लिए रहेगा, अब हर्ष कुमार भनवाला, इनका हमने नया अपॉइंटमेंट देखा था, क्या बन गए हैं? अगर याद हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। देखते हैं आप में से किन किन को याद है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में फ्लिपकार्ट और किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी के लिए बीमा कवर लॉन्च किया है? तो आंसर होगा बजाज आलियांज। तो अभी फ्लिपकार्ट और बजाज आलियांज ने डिजिटल सुरक्षा समूह बीमा की पेशकश करने के लिए आपस में समझौता किया है और ये बीमा कवर खास तौर पे उन लोगों के लिए है जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर साइबर हमलों, साइबर धोखाधड़ी के कारण होने वाले वित्तीय नुकसान के खिलाफ खुद को कवर करना चाहते हैं। अच्छा बताओ, अभी बजाज आलियांज के नए ब्रांड एम्बेसडर बने थे कौन? आयुष्मान खुराना। और बजाज आलियांज जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे, स्थापना इसकी 2001 में हुई थी, पुणे में मिल जाएगा हेडक्वार्टर और इसके सीईओ हैं तपन सिंघल। बढ़ते हैं आगे। फिर है कौन सा राज्य छात्रों के लिए रेडियो पाठशाला आयोजित करेगा? तो आंसर होगा उड़ीसा। तो उड़ीसा में सरकार के द्वारा संचालित संस्थानों में कक्षा एक से आठवीं तक के छात्रों को रेडियो के माध्यम से पढ़ाया जाएगा। तो 28 सितंबर से मंडे से लेकर फ्राइडे तक हर दिन सुबह 10 बजे से लेकर 10:15 तक, यानी कि केवल 15 मिनट तक रेडियो पाठशाला कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा और इसे सेंट्रल गवर्नमेंट के दीक्षा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी अपलोड किया जाएगा। अब बात उड़ीसा की है तो उड़ीसा को तो हम पीछे ही देख चुके हैं, अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में अभिलाष का निधन हो गया, वो क्या थे? तो आंसर होगा गीतकार। तो सुप्रसिद्ध गीतकार थे ये अभिलाष, जिनका भी निधन हो गया है और उन्हें 1986 की फिल्म अंकुश के गीत इतनी शक्ति हमें देना दाता उसके लिए जाना जाता है। इस गीत को आठ भाषाओं में अनुवादित किया गया था और ये गीत आपने जरूर सुना होगा और जरूर गाया होगा, क्योंकि आज भी कई स्कूलों में प्रार्थना गीत के रूप में इसको गाया जाता है। हमने तो खूब गाया था। कौन सा है? इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, वही वाला है। और इनका असली नाम था ओम प्रकाश। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल की वीडियो में आपसे पूछा गया था हाल ही में किसने अब बुके ऑफ फ्लावर इस बुक को लिखा है, तो आंसर होगा डॉक्टर कृष्णा सक्सेना ने। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया और गाइज प्लीज एक बार चेक जरूर कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा कम से कम, और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो के लिंक को एक बार शेयर जरूर कीजिएगा। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का Quiz बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि Quiz में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग Quiz लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको Quiz, वीडियो, PDF सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.